हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शिवम कुमार और आप देख रहे हैं BSA tricky classes. Friends, आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ में आपके एसएससी एग्जाम के लिए साइंस के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। तो फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप सब लोग क्लास को अपने सपोर्ट करें, क्लास को अपनी मिल के शेयर करें ताकि इसका बेनिफिट और भी लोगों को मिले। दोस्तों, आशा करते हैं आज की क्लास को आप लोग सपोर्ट करेंगे, शेयर करेंगे, अपने क्लास में 500 प्लस लाइव स्टूडेंट्स भी लेके आएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। अगर आपको क्लास अच्छी लगे, पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, बट इससे पहले आप सभी लोग अपने क्लास को एक बार शेयर कर दें। तो फ्रेंड्स, आपका पहला प्रश्न है कि जाइलम और फ्लोएम को एक ही त्रिज्या में व्यवस्थित किया जाए तो ऐसे संवहन पुल को क्या कहते हैं? Very good question. If the xylem and phloem are arrange in the same radius then what is a such a convection pool called? Option है आपकी संपार्श्विक, द्विसंपार्श्विक, केंद्रक या त्रिज्या। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, संपार्श्विक। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं फ्रेंड्स? इसको संपार्श्विक कहते हैं। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन ए आया हुआ है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, निम्न में से किस कीट का वैज्ञानिक नाम ब्लेटेरिया है? The scientific name of which of the following insect insect is Blattariea. Option आपके बीटल, कॉकरोच, मच्छर, तितली। तो किस कीट का वैज्ञानिक नाम ब्लेटेरिया है, कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कॉकरोच। ठीक है, तो कॉकरोच का वैज्ञानिक नाम जो है ये ब्लेटेरिया है। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन बी आया हुआ है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, cockroach is the right answer of this question. चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा शब्द अशोक, इमली या कोरल के पेड़ जैसे पेड़ों के वनस्पतिक नाम के समान है? Very good. Which of the following words is similar to botanical name of trees like Ashok, terminate, sorry, termite and coral? Options हैं आपके टर्मिनाला, टर्मिनालिया, सलिक्स, इंडिका, एकेशिया। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, इंडिका। कौन है? इंडिका। ऑप्शन सी अगर आपने चुना है इस क्वेश्चन का आंसर तो बिल्कुल सही आंसर है फ्रेंड्स। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस पौधे में खाद्य पदार्थ और अन्य तत्वों का वहन होता है? Which of the following carries food and other elements in the plants? Options आपके जाइलम, फ्लोएम, क्लोरोप्लास्ट या इनमें से कोई नहीं।
तो खाद्य पदार्थ जो का जो वहन होता है ये फ्लोएम द्वारा होता है, जिसको पोषवाह बोलते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर साथियों ऑप्शन बी होगा हमारा आंसर। क्या बोलते हैं इसको? फ्लोएम या पोषवाह। ओके, ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन बी आया आ रहा है इस क्वेश्चन में, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है पोषवाही यानी कि फ्लोएम परिवहन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? Which of the following statement regarding phloem transport is correct? Option हैं आपके कि फ्लोएम परिवहन का एक दिशात्मक होता है, गुरुत्वाकर्षण फ्लोएम परिवहन को प्रभावित करता है, फ्लोएम में रस सी ए प्लस सर्वाधिक मात्रा में कैटायन होता है, या फ्लोएम में अंतर्नुकारी शर्करा के रूप में शर्करा का परिवहन होता है। बताएं। ऑप्शन डी, देखिए फ्लोएम में अतनुकारी शर्करा के रूप में शर्करा का परिवहन होता है, ये कथन सही है। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है आपका फ्रेंड्स कि निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सी मछली है? Which of the following is a fish? Option है आपके जेली फिश, अगला ऑप्शन है आपका लोबस्टर, सालमोन या वेल। ऑप्शन सी सालमोन। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा स्तनधारी जानवर अंडे देता है? Which of the following mammalian animal lays eggs? तो चमगादड़, वेल, नेवला या प्लेटिप्स, इनमें से कौन सा स्तनधारी जानवर अंडे देता है बताएं। ये प्लेटिप्स देता है। ठीक है, प्लेटिप्स एक ऐसा स्तनधारी जानवर है जो कि अंडे देता है। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है आपका फ्रेंड्स कि मधुमक्खी के डंक में क्या होता है? What happens in a bee sting? अम्लीय तरल, लवणीय घोल, क्षारीय तरल या संक्षारक। बताएं कि मधुमक्खी के डंक में क्या होता है। ऑप्शन ए अम्लीय तरल। ठीक है, अम्लीय तरल होता है मधुमक्खी के डंक में। ऑप्शन ए जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है फॉर्मिक एसिड किसके द्वारा उत्पन्न होता है? Formic acid is produced by, तो दीमक, कॉकरोच, लाल चींटी, मच्छर। तो फॉर्मिक एसिड किसके द्वारा उत्पन्न होता है बताएं।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लाल चींटी, रेड आंट। ठीक है, तो फार्मिक एसिड किसके द्वारा उत्पन्न होता है? याद रखेंगे लाल चींटी के द्वारा। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, मीठे पानी की एक स्वस्थ मछली को खारे पानी में रखा जाए तो उसके संभावित परिणाम क्या होंगे? वेरी गुड। ऑप्शन है आपके कि मछली मछली निर्जलीकृत होकर मर जाएगी, मछली फूल कर मर जाएगी, मछली कवकीय या जीवाणु रोग होने से मर जाएगी, इनमें से कोई नहीं। यदि कोई मीठे पानी में रहने वाली मछली है, इसको खारे पानी में रखा जाए तो क्या होगा? तो मछली निर्जलीकृत होकर मर जाएगी। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन ए। ठीक है, मछली जो है ये निर्जलीकृत होकर मर जाएगी। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक दीर्घायु है? Which of the following has the longest life? तो बाज, कछुआ, चीता, हाथी। ये क्वेश्चन आसान है, बताएं इनमें से सबसे अधिक जो है दीर्घायु किसकी, किसी सबसे अधिक आयु किसकी है, बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कछुआ, टॉर्टोइज। तो कछुआ जो है ये सबसे ज़्यादा जीने वाला प्राणी है। चलिए अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि यीस्ट एक डैश है। यीस्ट is a, yeast क्या है? जीवाणु, बैक्टीरिया, कवक, शैवाल या ब्रायोफाइटा। इनमें से बताएं फ्रेंड्स कि यीस्ट क्या है। तो यीस्ट एक फंगस होता है, यानी कि एक कवक होता है ये। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option B, yeast is a fungus. Okay, इस क्वेश्चन का right answer friends option B अगर आपने चुना हुआ है इस क्वेश्चन का आंसर, तो ये बिल्कुल सही आंसर है आपका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, मछली से प्राप्त होने वाला कॉड यानी कि लीवर तेल किस विटामिन से संबद्ध हो, समृद्ध होता है? Which vitamin is rich in cod liver oil obtain from fish? Option आपके vitamin A, vitamin D, vitamin C, vitamin B. तो मछली से प्राप्त होने वाला कॉड लिवर तेल विटामिन डी से, से समृद्ध होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर। ठीक है, विटामिन डी। ओके, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न, शैवाल के फलने का क्या कारण होता है? What causes algae to grow? तो ग्लोबल वार्मिंग, लवणता, सुपोषण, जैव आवर्धन। इनमें से बताएं कि शैवाल के फलने का कारण क्या होता है। ये होता है सुपोषण अर्थात यूट्रिफिकेशन। क्या होता है? यूट्रोफिकेशन। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सुपोषण। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक संयोजन ऊतक नहीं है? Which of the following is not a connective tissue? आपके ऑप्शन हैं अस्थि, उपास्थि, रक्त या कंकाल पेशी। इनमें से कौन सा एक संयोजक ऊतक नहीं है बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कंकाल पेशी। तो कंकाल पेशी है, यह एक संयोजक ऊतक नहीं है। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, बौने रूप में वृक्षों के संवर्धन को क्या कहते हैं? What is the cultivation of trees in dwarfed form called? आपके ऑप्शन है बोनसाई, इकेबाना, वामन या एटियोलेशन। इनमें से बताएं कि बौने रूप में वृक्षों के संवर्धन को क्या कहा जाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बोनसाई। ठीक है, तो बौने रूप में पौधों के संवर्धन को क्या कहते हैं? बोनसाई कहते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number A. Okay, bonsai is the right answer of this question. चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। फ्रेंड्स, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा जीव अंडे देता है और प्रत्यक्षता बच्चे पैदा नहीं करता? Which of the following organisms lays egg and does not directly produce children? Options हैं आपके एकिडना, कंगारू, साही या वेल। ऑप्शन ए एकिडना। ठीक है, ये एक ऐसा जीव होता है जो कि अंडे देता है और प्रत्यक्षता बच्चे पैदा नहीं करता। ओके, चलिए तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न है आपका कि हाँ, पादप जाइलम में एकमात्र जीवित ऊतक होता है, the only living tissue in plant xylem is. तो आपके ऑप्शन है ट्रैकिया, जाइलम फाइबर, जाइलम मृदूतक या वाहिनी। तो पादप जाइलम में एकमात्र जीवित ऊतक कौन सा होता है बताएँ। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जाइलम मृदूतक। ठीक है, जाइलम मृदूतक होता है पादप जाइलम में एकमात्र जीवित ऊतक। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, रेशम कीट अपने जीवन चक्र में किस चरण में वाणिज्यिक प्रयोग का तंतु पैदा करता है? At what is stage in is in its life cycle does the silkworm produce fibre for commercial use? Option है आपके लार्वा, अंडा, प्यूपा या पूर्ण कीट। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्यूपा। ठीक है, किस अवस्था में? प्यूपा। अगला प्रश्न, किसी स्टार फिश का चलन अंग कौन सा होता है? What is the locomotion of star fish? Option आपके नालपद, पैडल, पेशीय पाद या अरित्र। बताएँ किसी स्टार फिश का चलन अंग कौन सा होता है? ऑप्शन ए नालपाद। ठीक है, जो नालपाद होता है किसी स्टार फिश का चलन अंग होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने ऑप्शन ए चुना हुआ है तो ये बिल्कुल सही आंसर है आपका नालपाद। ओके, चलिए तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, कीटहारी पादप निम्नलिखित में से किसके लिए कीटों को फंसाते हैं? Insectivorous plant trap insect for which of the following? Option है आपके नाइट्रोजन, वसा, विटामिन या कार्बोहाइड्रेट। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नाइट्रोजन। ठीक है, तो याद रखेंगे जो इंसेक्टिवेरियस प्लांट होते हैं अर्थात जो कीटहारी पादप होते हैं वो नाइट्रोजन के लिए कीटों को फंसाते हैं। ऑप्शन ए जिनका आंसर आया है आया है इस क्वेश्चन के लिए, ठीक है, उनका बिल्कुल सही आंसर है फ्रेंड्स। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है आपका फ्रेंड्स कि पैंथोरा पार्ट्स डैश का वैज्ञानिक नाम है। The Panthera pardus is the scientific name of. तो चीता, बाघ, सिंह, तेंदुआ। बताएँ कि पैंथोरा पार्ट्स किसका वैज्ञानिक नाम है?
ऑप्शन ए चीता। ठीक है, तो पैंथोरा पार्ट्स किसका वैज्ञानिक नाम है? याद रखेंगे चीते का वैज्ञानिक नाम ये होता है। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि मैग्नीफेरा इंडिका किसका वैज्ञानिक नाम है? What is the scientific name of Mangifera indica? Option आपके अमरूद, आम, आंवला या कटहल। बताएं कि मैग्नीफेरा इंडिका किसका वैज्ञानिक नाम है? Very easy question. Option B आम का। ठीक है, Mangifera indica is the scientific name of mango. Okay, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि मैग्नीफेरा इंडिका जिसको आम बोलते हैं, इसके अलावा देखिए कुछ इसमें वैज्ञानिक नाम दिए गए, आप ध्यान से पढ़िएगा। जैसे कि मैग्नीफेरा इंडिका किसका नाम होता है? आम का। सेलेनम ट्यूबरियोसोम किसका होता है? आलू का। ठीक है, और पैंथेरा लियो किसका होता है? शेर का। नाम शब्द में इंडिका, ट्यूबरी ट्यूबीरोसम और लियो किसे श्रेष्ठ स्तर पर प्रतिनिधित्व करते हैं? ऑप्शन है आपके वर्गक, वर्गकी पदानुक्रम, जाति संकेत पद या द्वि विपद नाम पद्धति। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वर्गक, क्लासिफायर। ओके, अगला प्रश्न है कि डैश में पौधों का भौतिक रूप और बाहरी संरचना का अध्ययन किया जाता है। तो पौधों के भौतिक रूप और बाहरी संरचना का अध्ययन किससे करते हैं? ऑप्शन आपके फिजियोलॉजी और शरीर रचना विज्ञान। अगला ऑप्शन है आपका कि फाइटोमॉर्फोलॉजी या कोशिका विज्ञान। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी फाइटोमॉर्फोलॉजी। ठीक है, किसमें करते हैं? ये फाइटोमॉर्फोलॉजी में करते हैं। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने ऑप्शन सी चुना हुआ है तो ये बिल्कुल सही आंसर है आपका, phytomorphology is the right answer of this question. चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि साइनका, स्पिंजिला और यूस्पांजिया किस संघ के उदाहरण हैं? Cycas, Spongia and Eupsongia are the example of which association? Option आपके सिलेंट्रेंट्रा, अगला ऑप्शन है आपका प्लेटी, हेलमिथिस, टेनिफोर या पेरीफेरा।
देखिए साइकना, स्पंजिला और यूपंजिया ये पेरीफेरा के संघ, पेरीफेरा संघ के उदाहरण होते हैं। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी अगर आपने चुना हुआ है इस क्वेश्चन का आंसर आपने, तो बिल्कुल सही आंसर है आपका Porifera is the right answer. चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा शैवाल के तीन प्रमुख वर्गों में से नहीं है? Which of the following is not one of the three major classes of algae? Option है आपके क्लोरोफाइसी, रोडोफाइसी, फियोफाइसी या जिम्नोस्पर्म। तो इनमें से कौन सा शैवाल के तीन प्रमुख वर्गों में से नहीं है बताएँ। ऑप्शन डी जिम्नोस्पर्म। कौन नहीं है? जिम्नोस्पर्म नहीं होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जिम्नोस्पर्म। चलिए अब हम देखते हैं फ्रेंड्स इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? Which of the following is not correct? Option है आपके क्लोरोफाइसी के सदस्यों को हरा शैवाल कहते हैं। अगला ऑप्शन है आपका फियोफाइसी के सदस्यों को लाल शैवाल कहते हैं, रोडोफाइसी के सदस्यों को लाल शैवाल कहते हैं, या फियोफाइसी के सदस्यों को भूरा शैवाल कहते हैं। तो इनमें से कौन सा कथन हमारा सही नहीं है बताएँ। देखिए इन्हीं तीन में से राइट आंसर है, बताएँ। इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा कि फियोफाइसी के सदस्यों को लाल शैवाल कहते हैं। देखिए जो रोडोफाइसी के सदस्य होते हैं इनको लाल शैवाल कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? <clears throat> ऑप्शन नंबर बी। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है डैश में उच्चतर वर्ग होने के कारण कुल के समूह होते हैं जिन, जिनके कुछ लक्षण एक समान होते हैं। Being a higher class in dash there is a group of clans that share some characteristics in common. बताएँ तो कौन से होते हैं? गुण, जाति, वंश, वर्ग। ये गण होते हैं, क्रम, ऑर्डर। ठीक है, चलिए अब हम ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न, दाल देने वाले पौधों को निम्नलिखित में से किस कुल में रखा जाता है? Very good. In which of the following classes are the pulse giving plants placed? Friends अगर आपको क्लास के क्वेश्चंस अच्छे लग रहे हो तो सब लोग क्लास को अपने शेयर करते रहें। ठीक है, बताएँ आपके ऑप्शन हैं सोलोनेशी, मालवेसी, लेग्यूमिनेशी या सिलिएशी। तो दाल देने वाले पौधों को किस युग में रखा जाता है, किस क्लास में रखा जाता है बताएँ। Option C Leguminosae. Okay, option C is the right answer, Leguminosae. चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न है कि एडमासिया यानी कि पेट्यूला किस संघ के उदाहरण है? Artemisia Petunula are the example of which federation? Option है आपके सिलेंट्रेटा, एस्केलेमिथीज, एनिलीडा या आर्थ्रोपोडा। बताएं जो एडमीसिया या पेटेंट्यूला है ये किस संघ के उदाहरण? फ्रेंड्स काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस हैं, ठीक है, आप लोग ध्यान से पढ़ें इनको। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सिलेंट्रेटा। ठीक है, ये सिलेंट्रेटा संघ के उदाहरण होते हैं। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन ए आया हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, सिलेंट्रेटा। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है आपका कि निम्नलिखित में से कौन मोनेरा समूह में आता है? Which of the following comes under Monera group? Option है आपके मशरूम, यीस्ट, जीवाणु या कवक यानी कि मॉस। इनमें से कौन जो है मोनेरा समूह में आता है बताएं। ऑप्शन सी बैक्टीरिया या जीवाणु। ठीक है, तो ये जो है मोनेरा समूह में आते हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, सूक्ष्म जीवों को कितने मुख्य वर्गों में बांटा गया है? Micro organisms are divided into how many main classes? एक, दो, तीन या चार। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चार। ठीक है, तो सूक्ष्म जीवों को कुल चार भागों में बांटा गया है। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन डी आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधों में पानी और कैल्शियम के अवशोषण को बढ़ाता है? Which of the following element increases the absorption of water and calcium in plants? Option हैं आपके मैंगनीज, बोरोन, तांबा या मॉलिब्डेनम। इनमें से बताएं कि कौन सा तत्व पानी, पौधों में पानी और कैल्शियम के अवशोषण को बढ़ाता है। ऑप्शन बी बोरोन। कौन होता है? ये बोरोन होता है। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन बी आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, boron is the right answer. चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। डियर फ्रेंड्स, अगला प्रश्न है आपका, पेनिसिलिन किससे निकाला जाता है? बताएं, what is penicillin extracted from? तो खुम्ब, खमीर, फफूंदी, शैवाल। बताएं पेनिसिलिन को किससे निकालते हैं?
चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, फफूंदी से। तो फ्रेंड्स याद रखेंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने ऑप्शन सी चुना हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए फ्रेंड्स अब हम देखते हैं फटाफट से इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि व्यक्तिगत रूप से विस्तृत विवरण प्रतिजैविक यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा विस्तृत स्पेक्ट्रम प्रतिजैविक है, बताएं। इनमें से कौन सा एक विस्तृत रूप से स्पेक्ट्रम प्रतिजैविक है बताएं। ऑप्शन है आपके पैरासीटामोल, पेनिसिलिन, एम्पीसिलिन या क्लोरो सॉरी क्लोरोरेम्फिटॉल। इनमें से बताएं कि कौन सा एक विस्तृत स्पेक्ट्रम यानी कि प्रतिजैविक है, एंटीबायोटिक। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एम्पीसिलिन। कौन है ये? एम्पीसिलिन है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर जिनका भी ऑप्शन सी आया है इस क्वेश्चन में बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि प्रकृति में खुले रहने पर निम्नलिखित में से कौन सी लकड़ी सबसे अधिक जल्दी खराब हो जाएगी? Which of the following wood will be, uh, uh, deteriorate most quickly when left in open in nature? प्रकृति में खुले में रहने पर कौन सी लकड़ी जल्दी खराब हो जाएगी? ऑप्शन है आपके मृदु लकड़ी, रेशेदार लकड़ी, रसदार लकड़ी या कठोर लकड़ी। ऑप्शन सी रसदार लकड़ी, जूसी वुड। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी रसदार लकड़ी। अगला प्रश्न है कि प्याज निम्नलिखित में से किसका अविकसित रूप है? Onion is a developed form of which of the following. तो प्याज किसका विकसित रूप है यानी कि अधिशोधित रूप है बताएं। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। पत्ता, तना, जड़ या इनमें से कोई नहीं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, तना। ठीक है, प्याज किसका विकसित रूप होता है? तने का ये डेवलप्ड जो है रूप होता है, फॉर्म होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, यदि एक पेड़ है जिसके तने का अनुप्रस्थ परिच्छेद करने पर 50 घेरे दिखाई देते हैं तो इस पेड़ की आयु कितनी है? If there is a tree whose trunk is cross section and 50 circles are visible then what is the age of this tree? बताएं। 50 वर्ष, 5 वर्ष, 25 वर्ष या 50 वर्ष बताएं। 50 महीने, 5 वर्ष, 25 वर्ष या 50 वर्ष बताएं। देखिए यदि एक पेड़ है जिसके तने का अनुप्रस्थ परिच्छेद करने पर 50 घेरे दिखाई दें, अर्थात इसकी जो उम्र होगी ये 50 वर्ष होगी, 50 ईयर्स। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न है कि कीटों के द्वारा परागित फूलों के परागकण डैश होते हैं। Pollen grains of flower pollinated by insect. तो कीटों द्वारा परागित फूलों के परागकण कितने होते हैं, कैसे होते हैं? चिकने और शुष्क, रुक्ष और चिपचिपे, रुक्ष और शुष्क, या बड़े और दिखने वाले? बड़े और दिखने वाले बताएं। ये होते हैं चिकने और चिपचिपे, सॉरी रुक्ष और चिपचिपे, रफ एंड स्टिकी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है कि ब्लैक बॉडी किसकी विकिरण को अवशोषित कर सकती है? बताएं फ्रेंड्स ब्लैक बॉडी है किसकी विकिरण को अवशोषित कर सकती है? ऑप्शन है आपके केवल निम्न तरंग दैर्घ्य, केवल मध्यवर्ती तरंग दैर्घ्य, केवल उच्च तरंग दैर्घ्य या सभी तरंग दैर्घ्य। बताएं। तो ब्लैक बॉडी सभी के तरंग दैर्घ्य को अवशोषित कर सकती है, ऑल वेवलेंथ्स। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, सभी तरंग दैर्घ्यों को ब्लैक बॉडी अवशोषित कर सकती है। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, वह पिंड जो ऊष्मा का अच्छा अवशोषक होता है निम्नलिखित में से कौन सा गुण वाला भी होता है? A body which is a good absorber of heat also possess which of the following properties. तो अच्छा परावर्तक, पूर्वानुमान संभव नहीं, अच्छा विकिरक या बुरा विकारक विकिरक। तो वह पिंड जो कि ऊष्मा का अच्छा अवशोषक होता है तो उसमें कौन सा गुण होता है बताएं। ये अच्छा विकिरक होता है, यानी कि गुड रेडिएटर। ठीक है, ऐसे में जिनका आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन सी आया है इस क्वेश्चन के लिए, उनका बिल्कुल सही आंसर है, ये अच्छा विकिरक होता है। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है कि चंद्र सतह पर एक प्रेक्षक को दिन के समय आकाश दिखाई देगा। An observer on the lunar surface will be see the high sky during the day. तो एक चंद्र सतह पर एक प्रेक्षक को दिन के समय आकाश का रंग कैसा दिखाई देगा? हल्का पीला, नीला, नारंगी या काला? ये ब्लैक दिखाई देगा, काला। Option D is the right answer. कैसा दिखाई देगा फ्रेंड्स? तो जो रंग है वो काला दिखाई देगा। ठीक है, ऑप्शन डी जिनका भी आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका, काला दिखाई देगा। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न है, वह गुण कौन सा है जो प्रकाश तरंग में दिखता है पर ध्वनि तरंग में नहीं दिखता? Which property is seen in a light wave but not seen in sound wave. तो वह कौन सा गुण है जो कि प्रकाश तरंग में दिखता है लेकिन ध्वनि तरंग में नहीं दिखता? ऑप्शन है आपके विवर्तन, अपवर्तन, ध्रुवण या व्यतिकरण। ऑप्शन सी ध्रुवण। ठीक है, ऑप्शन सी जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका, तो ये ध्रुवण होता है। ओके, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, एक श्वेत तथा चिकनी सतह कैसी होती है? What is a white and smooth surface like? तो ताप की अच्छी अवशोषक तथा अच्छी परावर्तक, ताप की खराब अवशोषक तथा अच्छी परावर्तक, ताप की अच्छी अवशोषक तथा तथा खराब परावर्तक, या ताप की खराब अवशोषक तथा खराब परावर्तक। तो एक श्वेत तथा चिकनी सतह कैसी होती है बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ताप की खराब अवशोषक तथा अच्छी परावर्तक। ठीक है, poor absorber of heat and good reflector. ठीक है, ये श्वेत और चिकनी सतह की विशेषता है। Clear? Option B is the right answer of this question. चलिए फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि जब किसी तालाब के शांत जल में पत्थर फेंका जाए तो तालाब में जल के पृष्ठ पर उठने वाली लहरें होती हैं। When a stone is thrown in the still water of a pond, the waves that raise the surface of the water in the pond are. तो कैसी होंगी? अनुदैर्ध्य, अनुप्रस्थ, अनुदैर्ध्य या अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ दोनों, या लहरें पैदा नहीं होंगी? बताएं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अनुप्रस्थ। ठीक है, कैसी होंगी? अनुप्रस्थ होंगी। ऑप्शन बी जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, एक्सरे क्षेत्र स्थित है, एक्सरे एरिया इज लोकेटेड, तो पराबैंगनी और दृश्य क्षेत्र के बीच, दृश्य और अवरक्त क्षेत्र के बीच, गामा रे और पराबैंगनी क्षेत्र के बीच, लघु रेडियो तरंगे और दीर्घ रेडियो तरंगों के बीच। बताएं तो एक्सरे क्षेत्र कहाँ स्थित होता है, कमेंट करें।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, गामा रे और पराबैंगनी क्षेत्र के बीच, between the gamma ray and ultraviolet region. Okay, ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन सी आ रहा है फ्रेंड्स इस क्वेश्चन के लिए, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि फोटोन की कण बनने की प्रकृति निम्नलिखित में से किस पर टिकी होती है? The nature of photon becoming a particle rests on which of the following. तो फोटोन के कण बनने की प्रकृति किस पे टिकी होती है बताएं। ऑप्शन है आपके विवर्तन, ध्रुवीकरण, प्रकाश वैद्युत प्रभाव या व्यतिकरण। कमेंट करें। देखिए फोटोन की कण बनने की जो प्रकृति होती है फ्रेंड्स, ये प्रकाश वैद्युत प्रभाव पर टिकी होती है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। ठीक है, किस पे? प्रकाश वैद्युत प्रभाव पे। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन सी आया है इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही उत्तर है उनका, प्रकाश वैद्युत प्रभाव। ओके, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, जो ठोस उच्च ताप पर विद्युत का वहन करते हैं परंतु न्यून ताप पर नहीं, वे कहलाते हैं solid which conduct electricity at high temperature but not low temperature are called. तो इनको क्या बोलते हैं? अतिचालक, धात्विक चालक, अर्धचालक, ये विद्युत रोधी। देखिए जो ठोस उच्च ताप पर विद्युत का वहन करते हैं परंतु न्यून ताप पर नहीं, इनको हम अर्धचालक कहते हैं, सेमी कंडक्टर जिनको इंग्लिश में कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं इनको? अर्धचालक। ऐसे में जिनका आंसर ऑप्शन सी आया हुआ है, सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि अधिक जैविक क्षति किससे होती है? What causes more biological damage? X-ray Kiran, gamma Kiran, beta किरणें या अल्फा किरणें? ये क्वेश्चन अच्छा है, बताएं सबसे अधिक जैविक क्षति किससे होती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गामा रेज, यानी कि गामा किरणों से। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number B, okay, gamma किरणें। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि जब कोलाइडी विलयन से प्रकाश का प्रबल किरण पुंज गुजर जा, गुजारा जाए तो प्रकाश, when a strong beam of light is passed through a colloidal solution the light, तो, तो प्रकाश कैसा होगा? छितर जाएगा, उस रूप में पार कर जाएगा, अवशोषित हो जाएगा या परावर्तित हो जाएगा। कमेंट करें।
देखिए, जब कोलाइडी विलयन से प्रकाश का प्रबल किरण पुंज गुजारा जाए तो प्रकाश छितर जाएगा, it will be dispersed. Okay, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से किस विकिरण में सबसे कम तरंग दैर्ध्य होता है? Which of the following radiation has the shortest wavelength? Option आपके एक्स किरण, डी किरण, जे किरण या ई किरण। बताएं कि सबसे कम विकिरण किसमें होता है, सॉरी सबसे कम तरंग दैर्ध्य किसमें होता है? तो ये होता है जे किरणों में, जे रेज में। ओके, चलिए ऐसे में जिनका आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन सी आया हुआ है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका, जे किरणों में। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न कि संबंधित माध्यम माध्य युग में युग्म के क्रांतिक कोण से अधिक आपतन कोण पर सघन से विरल माध्यम की ओर जाने वाली प्रकाश किरण क्या करती है? What does a ray of light doing from a denser to rare medium at an angle of incidence greater than the critical angle of respective mean pair two? तो संबंधित माध्य युग्म के क्रांतिक कोण से अधिक आपतन कोण पर सघन से विरल माध्यम की ओर जाने वाली प्रकाश किरण को क्या कहते हैं? इसको बोलते हैं समग्र आंतरिक परावर्तन, ठीक है, ओवरऑल इंटरनल रिफ्लेक्शन। अगला प्रश्न कि प्रकाश के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज किसने की? Who discovered the electromagnetic form of light? Option आपके स्नेल, न्यूटन, मैक्सवेल, यंग। प्रकाश के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज किसने की बताएं? ऑप्शन सी मैक्सवेल, ठीक है, प्रकाश के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज किसने किया? मैक्सवेल ने। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number C. Okay, Maxwell is the right answer. चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि दृष्टि के स्थायित्व का सिद्धांत किसके पीछे का सिद्धांत है? What is the principle behind the theory of permanence of vision? दृष्टि के स्थायित्व का सिद्धांत किसके पीछे का सिद्धांत है? ऑप्शन है कि दूरबीन, सिनेमा, परिदर्शी में कैमरा।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सिनेमा। ठीक है, तो दृष्टि के स्थायित्व के सिद्धांत के जो पीछे का सिद्धांत है ये सिनेमा से संबंधित है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, सिनेमा। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से क्या न्यूटन के रंग चक्रिका परीक्षण की कार्यप्रणाली के लिए उत्तरदायी है? Which of the following is responsible for working of Newton's colour wheel test? Option है कि विशुद्ध स्पेक्ट्रम के निर्माण, अशुद्ध स्पेक्ट्रम के निर्माण, दृष्टि के स्थायित्व या पूरक रंग के सिद्धांत। तो कौन सा जो है रंग चक्रिका परीक्षण की कार्यप्रणाली के लिए उत्तरदायी है? ऑप्शन सी, दृष्टि के स्थायित्व, स्टेबिलिटी ऑफ विजन। ठीक है, दृष्टि के स्थायित्व। ऑप्शन सी जिनका आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, किसी पदार्थ का फोटोग्राफ लेने के लिए अपेक्षित उद्भासन काल किस पर निर्भर करता है? On what does the required exposure time to take a photograph photograph of material depend? तो चमक की पदार्थ, फोटोग्राफर के कौशल, पदार्थ की निकटता, पदार्थ का आकार। ऑप्शन ए, ये पदार्थ की चमक पर निर्भर करता है। ठीक है, option A is the right answer of this question, पदार्थ की चमक। चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि डायोप्टर किसकी इकाई है? What is the unit of dioptre? तो लेंस की क्षमता की, लेंस की फोकल दूरी की, प्रकाश की तीव्रता की, या ध्वनि की तीव्रता की। तो डायोप्टर किसकी इकाई है बताएं। ऑप्शन ए, तो लेंस की क्षमता की इकाई होती है डायोप्टर। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन ए। ठीक है, लेंस की क्षमता की इकाई क्या होती है? डायोप्टर होती है। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, निम्न निम्न में से क्या प्रकाश के वायुमंडलीय अपवर्तन का परिणाम नहीं है? Which of the following is not a result of auto atmospheric refraction of light? Option आपके सूर्य का सूर्यास्त के समय लाल दिखाई देना, रात में तारों की टिमटिमाहट, सूर्य का आकाश में अपनी वास्तविक ऊंचाई से ज़्यादा ऊंचाई पर उठना, या सूर्य का अपने वास्तविक उदय से दो या तीन मिनट पहले दिखाई देना। तो इनमें से कौन जो है प्रकाश के वायुमंडलीय अपवर्तन का परिणाम नहीं है बताएं।
ऑप्शन सी, सूर्य का आकाश में अपनी वास्तविक ऊंचाई से ज़्यादा ऊंचाई पर दिखाई देना। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, कीड़ों का प्रकाश के स्रोत की ओर गमन करना कहलाता है। The movement of insect toward the source of light is called. प्रकाशानुवर्ती, जलानुवर्ती, प्रकाशानुचलित या तापानुचलित। बताएं कि प्रकाश के कीड़ों के कीड़ों का प्रकाश के स्रोत की ओर गमन करना क्या कहलाता है? इसको प्रकाशानुवर्ती बोलते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। क्या बोलते हैं इसको फ्रेंड्स? प्रकाशानुवर्ती। ओके, चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, सभी रंगों को सोख लेने और किसी भी परावर्तित न करने वाली वस्तु दिखाई देती है। An object that absorb all the colours and reflects none is seen. तो श्वेत, धूसर, नीली या काली। देखिए सभी रंगों को सोख लेने और किसी को भी परावर्तित न करने वाली वस्तु कैसी दिखाई देती है बताएं। ब्लैक या काली दिखाई पड़ती है। ठीक है, ब्लैक कलर की, काली। Option D is the right answer of this question. चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, संक्रमण आयन किसमें प्रकाश को अवशोषित कर लेते हैं? In what do transition ions absorb light? अवरक्त क्षेत्र, पराबैंगनी क्षेत्र, सूक्ष्म तरंग क्षेत्र, दृश्य क्षेत्र। बताएं कि संक्रमण आयन किसमें प्रकाश को अवशोषित कर लेते हैं, कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, दृश्य क्षेत्र। ठीक है, विजुअल फील्ड किसमें जो है अवशोषित करते हैं? दृश्य क्षेत्र में। Option D is the right answer of this question. चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न प्रश्न है कि ग्रीन हाउस प्रभाव के वायुमंडल का गर्म होना, इसका क्या कारण है? The green house effect of warming of the earth atmosphere, what is the reason? Option है पराबैंगनी किरणें, ठीक है, अवरक्त किरणें या एक्स किरणें। बताएं।
ऑप्शन सी, अवरक्त किरणें। ठीक है, अवरक्त किरणें ये होती हैं। तो अगर आपने चुना है फ्रेंड्स ऑप्शन सी तो ये बिल्कुल सही आंसर है आपका। ठीक है, तो ये अवरक्त किरणें होती हैं। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि लोलक की पूर्ण ऊर्जा, सॉरी, एक पूर्ण दोलन के दौरान एक सरल लोलक के सूत्र द्वारा किया गया इसके तुल्य, the work done by the formula of a simple pendulum doing one complete oscillation is equal to. एक पूर्ण दोलन के दौरान एक सरल दोलन के सूत्र द्वारा किया गया कार्य किसके समतुल्य है, बताएँ। ऑप्शन है आपके लोलक की पूर्ण ऊर्जा, लोलक की गतिज ऊर्जा, लोलक की स्थितिज ऊर्जा या शून्य, बताएँ। ऑप्शन डी शून्य होती। चलिए option D is the right answer. अगला प्रश्न है कि कुछ मिसप्रिंट लग रहा है तो ये अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। अगला प्रश्न है कि तारों का रंग किस पर निर्भर करता है? What does the colour of stars depend on? तो तापमान, दूरी, रेडियस या वायुमंडलीय दाब। वेरी इजी क्वेश्चन। तो तारों का रंग किस पर निर्भर करता है बताएँ। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तापमान। तो तारों का रंग किस पर निर्भर करता है, याद रखेंगे तापमान पे। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, जल सतह पर तेल की पतली परत रंगीन क्यों दिखाई देती है? Why does a thin layer of oil appear coloured on the surface of water? Option है आपके परावर्तन के कारण, व्यतिकरण के कारण, विवर्तन के कारण या ध्रुवीकरण के कारण, बताएँ। ऑप्शन बी व्यतिकरण के कारण। ठीक है, तो जल सतह पर तेल की पतली परत व्यतिकरण के कारण दिखाई देती है। Option B is the right answer of this question. चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी तरंगें ध्रुवित की जा सकती हैं? Which of the following waves can be polarised? Option हैं आपके वायु में ध्वनि तरंगे, एक धागे पर अनुदैर्ध्य तरंगे, एक धागे पर अनुप्रस्थ तरंगे या प्रकाश किरणें। इनमें से बताएँ कि कौन सी तरंगे ध्रुवित की जा सकती हैं। ऑप्शन डी प्रकाश तरंगे। ठीक है, जो प्रकाश तरंगे इनको ध्रुवित किया जा सकता है। Option D is the right answer. चलिए अगला प्रश्न है कि सौर ऊर्जा को बिजली में परावर्तित करने के लिए कौन सी युक्ति प्रयुक्त की जाती है? Which device is use to convert solar energy into into electricity? तो प्रकाश voltaic cell, Daniell cell, electrochemical cell या गैल्वेनोनी सेल। बताएँ तो सौर ऊर्जा को बिजली में परावर्तित करने के लिए किस युक्ति का प्रयोग करते हैं? ऑप्शन ए प्रकाश वोल्टीय सेल का। किसका? फोटोवोल्टिक सेल, प्रकाश वोल्टीय सेल का प्रयोग करते हैं। चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि इंद्रधनुष किस कारण से बनता है? What causes a rainbow to form? अपवर्तन और परिक्षेपण, प्रकीर्णन और अपवर्तन, विवर्तन और अपवर्तन, अपवर्तन और परावर्तन। तो इंद्रधनुष किस कारण से बनता है बताएं। ऑप्शन डी अपवर्तन और परावर्तन, reflection and refraction and reflection. Okay, option D is the right answer of this question. चलिए अगला प्रश्न, समुद्र की सीपी किस कारण से सुनहरी दिखाई देती है? For what reason does the sea shell appear golden? तो विवर्तन, परिक्षेपण, ध्रुवण, परावर्तन। बताएं कि समुद्र की सीपी किस कारण से से सुनहरी दिखाई देती है? ध्रुवण के कारण। ठीक है, पोलराइजेशन। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ध्रुवण के कारण। ओके, चलिए देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, यदि एक अवतल दर्पण में वस्तु एवं प्रतिबिंब दोनों वक्रता केंद्र पर हैं तो प्रतिबिंब है। In a concave mirror both the object and image are the centre of curvature then the image is. तो दर्पण कैसा है? वस्तु से बड़ा, वस्तु से छोटा, वस्तु के समान आकार का या आभासी। देखिए यदि एक अवतल दर्पण में वस्तु एवं प्रतिबिंब दोनों वक्रता केंद्र पर हैं तो प्रतिबिंब जो है वस्तु के समान आकार का होगा, सिमिलर इन साइज। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। चलिए देखते हैं इस क्लास का फटाफट से अगला क्वेश्चन। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है, एक वायुयान की ध्वनि सामान्यतः इसके संगत होती है। The sound of an aircraft is generally associated with. Option है आपके एक डेसिबल, सौ डेसिबल, एक हज़ार डेसिबल या दस डेसिबल। बताएं।
एक वायुयान की ध्वनि जो है ये सामान्यतः 100 डेसिबल होती है, 100 डेसिबल्स। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number B. Okay friends, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न कि वाहन के पीछे आने वाली वस्तुओं को देखने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? What do vehicles use to see the objects coming from behind? Option है आपके उत्तल लेंस, अवतल लेंस, उत्तल दर्पण या उत्तल दर्पण। तो इसमें हम उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं, कॉन्वेक्स लेंस का। ठीक है, वाहन के पीछे आने वाली वस्तुओं को देखने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, इलेक्ट्रॉनों की सूक्ष्मदर्शी चाक्षुष सूक्ष्मदर्शी से अधिक आवर्धन क्यों दिखाई देती है? देखिए, इलेक्ट्रॉन सू या सूक्ष्मदर्शी या चाक्षुष सूक्ष्मदर्शी से अधिक आवर्धन क्यों दिखाई देती है, बताएं। ऑप्शंस आपके सामने है, कमेंट करें। देखिए, ये होता है इलेक्ट्रॉन की तरंग दैर्घ्य चाक्षुष की प्र-, चाक्षुष प्रकाश की तरंग दैर्घ्य से कम होती है। The wavelength of electron is shorter than that of visual light. अगला प्रश्न है कि वह विकिरण क्या है जो हमारे शरीर में गहरे प्रवेश, सॉरी, वह विकिरण क्या है जो हमारे शरीर में गहरे प्रवेश कर जाता है? What is the radiation that penetrates deep into our body? Option है आपके यूवी विकिरण, अल्फा कण, ई कण, गामा कण। ये होते हैं गामा पार्टिकल्स या गामा कण। ठीक है, option D is the right answer. चलिए अगला प्रश्न है कि दीप्तकालिकता, ठीक है, तो दीप्तकालिकता किससे प्रभावित करती है? हु डज फोटोफोबिया इफेक्ट? तो सभी, फूल खिलने, वनस्पति उगने या फल निकलने। तो दीप्तकालिकता किसको प्रभावित करती है? ये सभी को प्रभावित करती है। चलिए फ्रेंड्स, अगला प्रश्न है कि वा-, वायु के तापमान में परिवर्तन से ध्वनि का निम्नलिखित में से कौन सा गुण प्रभावित होता है? Which of the following properties of sound is affected by change in air temperature? आवृत्ति, तीव्रता, विस्तार या तरंग दैर्घ्य, बताएं। ऑप्शन डी तरंग दैर्घ्य। चलिए तो फ्रेंड्स, आज की हमारी इस क्लास में इतना ही। डियर फ्रेंड्स, जो हमारी क्लास है इसमें इतने क्वेश्चंस हैं, तो आशा करेंगे जो क्लास है आप सभी को काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो फ्रेंड्स, जिन भी लोगों ने क्लास को अपने लाइक नहीं किया है, सब लोग क्लास को अपने लाइक करें, और जिन भी लोगों ने क्लास को अपने शेयर नहीं किया है वो सब लोग अपने क्लास को शेयर भी करें। ठीक है, तो फ्रेंड्स सब लोग क्लास को अपने लाइक और शेयर जो है ज़रूर करें। तो चलिए, मैं आपका फ्रेंड शिवम कुमार मिलता हूँ फ्रेंड्स आपसे आपकी नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप सब लोग अपना ख्याल रखें, सेफ रहें, पढ़ाई करते रहें। Take care friends, bye bye. जय BSA, जय BSA क्लास।